मेरे बहुत बहुत प्यारे साथियों, आप सभी को डॉक्टर विजय अग्रवाल का बहुत बहुत प्यार भरा नमस्कार। फ्रेंड्स, मुझे पूरी उम्मीद है कि बीच के ये दो दिन आपके सुखद रहे होंगे और कोरोना से बचाव के लिए जो एहतियात बताए गए हैं उन सब का आप सबने पूरी तरह ध्यान भी रखा होगा। तो आइए अब आगे की बातें करते हैं। फिलहाल हम लोग गौतम बुद्ध के अष्टांग मार्ग पर बात कर रहे हैं और आज उसी का ही एक अगला मार्ग है सम्यक प्रयास। इससे पहले मैंने सम्यक आजीविका पर बहुत विस्तार के साथ बातें की थी, इस पर और भी बातें की जा सकती हैं, लेकिन मुझे लगता है कि शायद अब कुछ ज़्यादा ही हो जाएगा, तो इसीलिए आज मैं सम्यक प्रयास पर बात करने जा रहा हूं। लेकिन एक बात मैं यहां जरूर कहना चाहूंगा दोस्तों, जब भी हम फिलॉसफी की बातें सुनते हैं तो हमें ऐसा लगने लगता है कि ये तो सब अव्यवहारिक चीज़ें हैं, ये ज्ञान की चीज़ें हैं, ये किताबी चीज़ें हैं, हमारे काम की चीज़ें नहीं हैं। लेकिन प्लीज़ आप सब इन पर थोड़ा विचार करने की कोशिश कीजिए। मेहुल चौकसे का नाम अभी आप सुन रहे हैं, जो भागे भागे फिर रहे हैं दुनिया में। ऐसा क्यों? मतलब उनके लिए एक बहुत बड़े दुख की स्थिति है। इतना बड़ा व्यापार और सब बिल्कुल व्यापार का साम्राज्य समाप्त होते हुए दिख रहा है, धन है वो किसी काम का नहीं दिखाई दे रहा है। ये सब क्यों हुआ, कैसे हुआ, इस पर विचार कीजिए। अभी आपने ये भी अखबारों में पढ़ा होगा कि कुछ अस्पताल ऐसे थे जिनके लाइसेंस रद्द कर दिए गए या उस मतलब अस्पताल के सामने ताला लगा दिया गया, बहुत कुछ दुकानें ऐसी सील कर दी गई। क्यों ऐसा हुआ? तो जब आप थोड़ा सा भी सोचेंगे, बहुत ज़्यादा गहराई में जाने की जरूरत नहीं है, तो पाएंगे कि इन्होंने अपनी आजीविका को सम्यक तरीके से नहीं किया और यही कारण है कि वे आज इस पीड़ा को या यूं कह लीजिए इस दुख को भोगने के लिए अभिशप्त हैं। आइए अब अगले पर बात करते हैं, सम्यक प्रयास। हालांकि ये सुनकर के आपको थोड़ा सा लग सकता है कि इससे पहले सम्यक कर्म की बात हो चुकी है, तो कर्म भी तो एक तरह का प्रयास ही है। आजीविका जब आप सम्यक तरीके से करेंगे तो वह भी एक तो सम्यक प्रयास ही होगा, क्योंकि प्रयास करके ही आप आजीविका चलाएंगे। लेकिन यहाँ जो सम्यक प्रयास को अलग रखा गया है, डेफिनेटली इसके पीछे एक बहुत सोची समझी रणनीति है, विचारपूर्वक ये बात कही गई है। और यहाँ सम्यक प्रयास कहने का मतलब है कि जैसे हम सबको अपनी आजीविका का एक आधार मिल जाता है। देखिए, जब मैं आजीविका कह रहा हूं तो उसे आप सीधे सीधे भरण पोषण से ही मत जोड़ करके देखिए। एक ऐसी स्थिति आती है कि हम आजीविका के लिए कुछ नहीं कर रहे होते हैं, लेकिन कुछ न कुछ तो कर रहे होते हैं। चाहे हम समाज से जुड़ करके समाज सेवा कर रहे हों या कला से जुड़ करके चित्र बना रहे हों, कुछ भी कर रहे हों, कुछ न कुछ तो कर रहे होते हैं, तो उसे भी आप आजीविका में ही लेकर के चलें।
तो यह प्रयास का मतलब यह है कि चूँकि हम कुछ न कुछ कर्म कर रहे होते हैं तो हमें चाहिए कि हम लगातार उस कर्म को बेहतर कैसे कर सकें, इसके लिए प्रयास करते रहना चाहिए। ये नहीं कि जो कुछ भी हमने सीख लिया, जो भी हमने समझ लिया, बस वहीं तक सीमित है। अब हमारा काम अच्छा चल रहा है ना, दुकान अच्छी चल रही है, नौकरी अच्छी चल रही है, तो बस बात खत्म हो गई। सरकारी नौकरियों में तो आप जानते हैं कि बंदी बंधाई सैलरी मिलती है, अगर आप कोई बहुत बड़ा काम कर लेते हैं तो कोई पुरस्कार नहीं है, तो लोग डल रहते हैं और अपना कर रहे हैं, ठीक है, चल रहा है। ये जो सम्यक प्रयास है ये इस एटीट्यूड के विरोध में है। यहाँ कहा यह गया है कि नहीं, आपको लगातार प्रयास करते रहना चाहिए, कोशिश करते रहनी चाहिए, और ये जो कोशिश है ये बेटरमेंट की तरफ होना चाहिए। यानी कि कैसे हम इसी काम को और बेहतर तरीके से कर सकें, या कि अभी हम जो कुछ भी कर रहे हैं क्या हम इससे भी बेहतर कोई दूसरा काम कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि नहीं, आपके अंदर ऐसी क्षमता है, ऐसी रचनात्मकता है, ऐसी योग्यता है, तो डेफिनेटली उसके लिए भी प्रयास करना चाहिए। तो ये जो प्रयास है ये क्या करता है? ये प्रयास हमारे जीवन को आगे ले जाता है। हमारे जीवन को केवल आगे ही नहीं ले जाता, बल्कि यह उसे ऊपर भी उठाता है। और जब हमारा जीवन आगे बढ़ने लगता है, या यूँ कह लीजिए कि ऊपर उठने लगता है, तो स्वाभाविक तौर पर हमें कहीं ना कहीं आनंद की प्राप्ति होती है। और जब आनंद की प्राप्ति होती है तो दुख की अनुभूति अपने आप कम होने लगती है। देखिए, सम्यक आजीविका में भी यही बात है। जब हम अपनी आजीविका के साथ सम्यकता पूर्वक व्यवहार करते हैं तो हमें उस काम में आनंद आने लगता है। जब हम सम्यक प्रयास करने लगते हैं तो उस काम में और ज्यादा दक्षता प्राप्त होती चली जाती है, उस काम में और ज्यादा सफलता मिलती चली जाती है। और जब ज्यादा दक्षता मिलती है, और या यूँ कह लीजिए कि जब ज्यादा सफलता मिलती है, तो हमें ज्यादा आनंद प्राप्त होता है। और जब ज्यादा आनंद होता है तो जो छोटे मोटे दुख, छोटी मोटी जो पीड़ाएँ होती हैं, उन्हें हम भूल जाते हैं। या यूँ कह लीजिए कि खाता बही हमारे आनंद और दुख का कुछ इस तरीके का बनता है कि उसमें आनंद बहुत ज्यादा होता है और दुख बहुत कम होते हैं, निग्लिजिबल। तो दोस्तों, जो सम्यक प्रयास है वह इस तथ्य से जुड़ा हुआ है कि हम जो कुछ भी कर रहे हैं लगातार उसे और अच्छा करते रहने की कोशिश करें, तब सदता है सम्यक प्रयास। और हमारी ये जो कोशिश होनी चाहिए ये बहुत सही दिशा में होनी चाहिए, सही फार्मूले के तहत होनी चाहिए। तो दोस्तों, इस पर भी आप सब विचार करें। आज बस इतना ही, अब इजाजत चाहूंगा। नमस्कार।